नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Abhishek और स्वागत है आपका आज के editorial की कंप्लीट analysis में। तो चलिए शुरू करते हैं आज के editorial की कंप्लीट analysis. सबसे पहले मतलब समझते हैं टॉपिक का, क्या लिखा है दोस्तों, the job and the man. अब दोस्तों जॉब हम कहते हैं किसी एक पर्टिकुलर टास्क को, ठीक है, और मैन जो कि इस टास्क को परफॉर्म करने वाला है। अब यहाँ पे दोस्तों जो the job रिफ़र कर रहा है यूनाइटेड किंगडम की इकोनॉमिक स्लो डाउन से निकालने की जॉब को, मतलब उसकी जो मंदी चल रही है यूनाइटेड किंगडम में, जो रिसेशन चल रही है, जो आर्थिक स्थिति चल रही है, उसको निकालने का जो काम है, उसको निकालने का जो टास्क है, वो यहाँ पे रेफ़र किया जा रहा है the job से। और the man रेफ़र कर रहा है ऋषि सुनाक जी को, ठीक है। ऋषि सुनाक जी जो कि यूके के नए प्राइम मिनिस्टर बनने वाले हैं, मतलब उनका अब ये टास्क रहेगा यूके को इकोनॉमिक स्लो डाउन से निकालने का, ठीक है। Rishi Sunak should not repeat mistakes of predecessors in trying to please party. Please मतलब होता है किसी को खुश करना, ठीक है। प्रीडिसेसर्स मतलब होता है पूर्व अधिकारी, मतलब ऋषि सुनाक को अपने पूर्व अधिकारियों द्वारा की गई गलतियों को दोहरानी नहीं चाहिए in trying to please party. Party को खुश करने के चक्कर में उन गलतियों को दोबारा नहीं दोहरानी चाहिए, ये इस, इसका सिंपल से मतलब है, ठीक है। अंदर क्या लिखा है दोस्तों, at a time when ethno nationalist and a majoritarian far right parties are on the ascent in many democracies across the world. अब दोस्तों ये एक ऐसा समय चल रहा है जहाँ पे जातीय राष्ट्रवाद, मतलब कि एक ऐसी पार्टी जो कि रेस के बेसिस में, जो कि जाति के बेसिस में डिफाइन होती है, उसको हम लोग एथनो नेशनलिस्ट पार्टी कहते हैं। और ज़्यादातर जो फार राइट पार्टीज़ हैं, मेजोरिटेरियन मतलब कि लार्ज नंबर में जो फार राइट पार्टीज़ हैं। अब दोस्तों दो तरह की पार्टी होती है, लेफ्ट पार्टी होती है, लेफ्ट विंग पार्टी होती है और राइट विंग पार्टी होती है। राइट विंग पार्टी जो होती है वो बिलीव करती है मोनार्की में, वो बिलीव करती है ओल्ड एज फैशन वाली रूलिंग टेक्निक्स में, वो बिलीव करती है कंजर्वेटिज्म में। और जो लेफ्ट विंग पार्टी होती है दोस्तों वो बिलीव करती है इक्वालिटी में, वो बिलीव करती है डेमोक्रेसी में, वो बिलीव करती है इक्वल पावर में, ठीक है। तो यहाँ पे बोल रहा है कि दोस्तों एक ऐसा समय चल रहा है जहाँ पे ज़्यादातर जो जातीय राष्ट्रवाद वाली पार्टियाँ हैं और ज़्यादातर जो राइट विंग पार्टीज़ हैं वो एक्सेंट में, मतलब कि वो लगातार बढ़ती जा रही हैं। एक्सेंट मतलब होता है लगातार बढ़ना। In many democracies across the world, ज़्यादातर डेमोक्रेसीज़ में राइट विंग पार्टीज़ का बढ़न देखने को मिल रहा है इस समय पे। The rise of Rishi Sunak, a man of colour and a practising Hindu. अब दोस्तों ऋषि सुनाक जो कि इंडियन ओरिजिन से बिलोंग करते हैं, उनका जो इस समय राइज हुआ है, एक मैन ऑफ कलर मतलब कि वो दूसरे कलर के हैं, जो वहाँ पे नॉर्मल कलर होता है, वाइट कलर होता है, उससे भिन्न एक दूसरे कलर के हैं और एक हिंदू हैं, एक प्रैक्टिसिंग हिंदू है जो कि हिंदू रिलीजन को फॉलो कर रहे हैं currently to the premiership of the predominantly white Christian UK. Premiership मतलब होता है प्राइम मिनिस्टर की ऑफिस या फिर जो टॉप पोजीशन होती है उसको हम लोग प्रीमियरशिप कहते हैं, ठीक है। मतलब ऋषि सुनाक का जो राइज है प्रीमियरशिप में, मतलब कि प्राइम मिनिस्टर की ऑफिस तक, वो जहाँ पे प्रीडोमिनेंटली वाइट लोग बिलोंग करते हैं, प्रीडोमिनेंटली वाइट क्रिश्चियन लोग बिलोंग करते हैं यूनाइटेड किंगडम के, हैज़ ग्रेट सिंबॉलिक वैल्यू। इसके दोस्तों बहुत तरीके से बहुत सारे इसके वैल्यूज़ हैं, मतलब बहुत तरीके से बहुत कुछ हमको बयां कर रहा है, ठीक है। सिंबॉलिक वैल्यू मतलब बहुत चीज़ रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक।
While his election as Britain's first non-white prime minister points to the readiness of conservative MPs to look beyond the racial and religious barrier. अब दोस्तों जो, अ, उनका इलेक्शन था, मतलब जब उन्होंने, अ, इस, अ, वाइट डोमिनेंट इलेक्शन में हिस्सा लिया था, तो इससे हमको ये चीज़ पता चल रही थी कि जो कंजर्वेटिव पार्टी है यूनाइटेड किंगडम की, वो अब रेडी है। रेडीनेस मतलब होता है पूर्णतः रूप से तैयार होना, मतलब वो बिल्कुल तरीके से तैयार है रेशियल और रिलीजियस बैरियर्स से हट के, उससे परे होके कुछ अलग सोचने के लिए। मतलब रिलीजियस बैरियर जो कि जाति एक बैरियर होती है कि इस जाति के लोगों को ही हमको खड़ा करना है, या फिर रेशियल एक बैरियर होता है कि मतलब इस कलर के या फिर रेश, रेस के अकॉर्डिंग में जो क्लासिफिकेशन होता है, रेस के अकॉर्डिंग पे और रिलीजियस के अकॉर्डिंग में जो क्लासिफिकेशन होता है, मतलब उस बैरियर से हट के उन्होंने कुछ नया सोचा है for a solution to the crisis of both party and country are in. अब दोस्तों हो सकता है कि वो एक सॉल्यूशन पाना चाहते हों जो कि क्योंकि दोनों पार्टी और दोनों कंट्री जो है दोनों ही एक क्राइसिस से इस समय, अ, मतलब कि बिल्कुल उलझी हुई है। मतलब पार्टी के अंदर भी एक क्राइसिस चल रही है क्योंकि दोस्तों कंजर्वेटिव पार्टी की ऐसी इमेज बनती जा रही है कि इसका प्राइम मिनिस्टर जो है ज़्यादा रिलायबल नहीं, मतलब ज़्यादा विश्वास किए नहीं जा सकते, क्योंकि हमको हाल ही पिछले ही दो महीने में तीन प्राइम मिनिस्टर देखने को मिले हैं यूनाइटेड किंगडम के अंदर, ठीक है। मतलब इनकी जो एक पार्टी का बिलीफ है वो कम होता जा रहा है और कंट्री तो आपको पता ही है कि वहाँ पे रिसेशन देखने को मिल रहा है, इकोनॉमिक स्लो डाउन देखने को मिल रहा है, एनर्जी प्राइसेस और इन्फ्लेशन लगातार बढ़ते जा रहे हैं, ठीक है। तो दोनों को ही, दोनों ही सिचुएशन से कंट्री को बाहर निकालने की समस्या है ऋषि सुनाक जी की, ठीक है। His victory was particularly welcomed by sections in India. अब दोस्तों जो उनकी जीत हुई है एज अ प्राइम मिनिस्टर, वो पार्टिकुलरली इंडिया के सभी लोगों द्वारा बहुत अच्छे तरीके से वेलकम किया गया उसका, ठीक है। Who see some historical fulfilment in a man of Indian origin ruling over India's former colonial rulers. अब दोस्तों इंडिया के लोगों को एक फुलफिलमेंट मिल रहा है, मतलब अंदर से एक शांति मिल रही है कि हाँ अब एक इंडियन ओरिजिन का आदमी जो है वो हमारे कॉलोनियल रूलर्स, मतलब जो कि हमारे, अ, पूर्वजों पे शासन करके जा चुके हैं, उन पे राज करेगा, ठीक है। मतलब अंदर से एक उनको एक फुलफिलमेंट मिल रही है। But the power of symbolism is limited when it is tested with the hard realities of the day. अब लेकिन जो सिम्बॉलिज्म की पावर है, मतलब जो, अ, एक नॉन, अ, वाइट मैन का मुख्य पद पे आना, ये जितनी भी सिम्बॉलिक वैल्यू रिप्रेजेंट कर रहा है ये बहुत ही लिमिटेड मैनर पे है, ठीक है। अगर हम इसको जो करंट की जो रियलिटीज़ हैं, करंट की जो ऑन ग्राउंड रियलिटीज़ हैं, इससे कंपेयर करें, ठीक है। In fact the very circumstances that led to his rise should themselves serve as a warning for the new leader. और दोस्तों ये भी बोला जा रहा है कि ऐसी परिस्थितियाँ जिनके वजह से वो इस समय इस कुर्सी तक पहुँचे हैं, इस लीडरशिप तक पहुँचे हैं, वो खुद पे ऋषि सुनाक जी को एक वार्निंग दे रही हैं, ठीक है। क्योंकि ऐसी परिस्थितियाँ पैदा हो गई थी लिज ट्रस द्वारा, उनके जो प्रोविजंस वगैरह आए थे कि और यूनाइटेड किंगडम की स्लो डाउन की वजह से ऐसी परिस्थितियाँ पैदा हुई जिनके, जिनके वजह से इनको मुख्य पद पे लाना पड़ा। और दोस्तों ये सर्कमस्टेंसेस जो है खुद उनको एक ऐसा वार्निंग लेना पड़ेगा, ठीक है।
He is the fifth prime minister since the Tories victory in 2010 general election. दोस्तों 2010 के आम चुनाव में टोरीज़ की विजय हुई थी। टोरीज़ हम कहते हैं कंजर्वेटिव पार्टीज़ के समर्थकों को, उनके वोटर्स को। तो मतलब 2010 से इनकी सरकार बनी हुई है आम चुनाव से, और इस समय, उस समय से लेके अब तक ये पांचवें प्राइम मिनिस्टर हो चुके हैं, ठीक है। And the third in the last two month. और दोस्तों पिछले दो महीने में ये तीसरे प्राइम मिनिस्टर हैं यूनाइटेड किंगडम के। Liz Truss his immediate predecessor has also promised to revive the economy. अब दोस्तों लिज ट्रस जो कि उनकी इमीडिएट प्रीडिसेसर थी, मतलब कि जो उनकी इमीडिएट पूर्व अधिकारी थी, जस्ट फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर थी लिज ट्रस, उन्होंने भी प्रॉमिस किया था, उन्होंने भी वादा किया था कि मैं इकोनॉमी को रिवाइव करूँगी। रिवाइव मतलब कि उसको दोबारा मजबूत करूँगी, उसको नई जान दूँगी। But excited in seven weeks, excited मतलब होता है दोस्तों अपने पद को छोड़ना। लेकिन दोस्तों उन्होंने सात हफ्तों में ही, केवल पैंतालीस दिन में ही अपने पद को छोड़ दिया, रिजिग्नेशन दे दिया। Amid a hostile market reaction to her policy measures, क्योंकि दोस्तों उन्होंने कुछ ऐसी पॉलिसी मेजर्स प्रपोज कर दी गई थी या फिर उनको प्रस्ताव दे दिया गया जिसकी वजह से दोस्तों मार्केट का रिएक्शन जो था बहुत ज़्यादा हॉस्टाइल हो गया था, बहुत ज़्यादा हार्श हो गया था, बहुत ज़्यादा कठोर हो गया था उनके खिलाफ। And open revolt among the Tory MPs, और दोस्तों टोरी एमपीज़ के बीच में एक खुला विद्रोह हो रहा था, ठीक है, ओपन रिवोल्ट देखने को मिला था लिज ट्रस के खिलाफ, ठीक। When the Conservatives won an outright victory in 2019 elections under Boris Johnson, जब दोस्तों कंजर्वेटिव्स जो थे उन्होंने 2019 इलेक्शन में एक प्रत्यक्ष रूप से जीत हासिल करी थी बोरिस जॉनसन के नेतृत्व के अंदर। Not many expected Mister Sunak a former hedge fund manager. उस समय बहुत लोगों ने, किसी ने एक तरीके से उम्मीद नहीं करी होगी कि मिस्टर सुनाक जो कि एक फॉर्मर हेज फंड मैनेजर, अब दोस्तों हेज फंड होता है म्यूचुअल फंड जैसा, ठीक है, यहाँ पे एक ही डिफरेंस होता है कि म्यूचुअल फंड में आम लोग इन्वेस्ट कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों जो हेज फंड होता है उसमें केवल रिच और अल्ट्रा रिच लोग इन्वेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि इसकी जो मिनिमम इन्वेस्टमेंट होती है वो लगभग इंडिया के हिसाब से देखा जाए तो एक करोड़ के आसपास होती है। तो मतलब इसमें केवल रिच लोग फंड जो है वो अपना इन्वेस्ट करते हैं और उसका जो मैनेजर होता है, उन फंड्स के जो मैनेजर होते हैं उनको हम लोग हेज फंड मैनेजर कहते हैं। मतलब कि ऋषि सुनाक जो थे वो एक फॉर्मर हेज फंड मैनेजर थे। तो उस समय किसी ने भी ये नहीं सोचा होगा कि मिस्टर सुनाक जो है वो इस देश के प्रधानमंत्री बन जाएंगे, ठीक है। To end up as the party leaders in three years, और तीन साल के अंदर वो पार्टी के लीडर बन जाएंगे। And yet he is now in ten Downing Street, लेकिन फिर भी दोस्तों वो इस समय दस डाउनिंग स्ट्रीट में है। दस डाउनिंग स्ट्रीट हम उस जगह को कहते हैं जहाँ पे, जहाँ पे प्राइम मिनिस्टर और वहाँ के जो चांसलर हैं उनका जो ऑफिस होता है वहाँ पे होता है, ठीक है, दस Downing Street. Presiding over a party that is at war with itself. दोस्तों एक ऐसी पार्टी के अध्यक्ष के रूप में सामने खड़े होंगे जो कि जिसके अंदर खुद में एक वॉर चल रहा है, जिसके अंदर खुद एक लड़ाई चल रही है। And an economy that has estimated budget deficit of 45 billion dollar. और दोस्तों एक ऐसी अर्थव्यवस्था जिसमें 45 बिलियन डॉलर का घाटा चल रहा है, डेफिसिट मतलब होता है घाटा चल रहा है, इज हेडेड टुवर्ड्स रिसेशन, जो कि रिसेशन की तरफ बढ़ती चली जा रही है, मंदी की तरफ बढ़ती चली जा रही है, ठीक है। रिसेशन मतलब होता है मंदी, ठीक। उसके आगे क्या लिखा है दोस्तों, the country is also struggling with a cost of living crisis. अब दोस्तों कॉस्ट ऑफ लिविंग मतलब कि वहाँ जो रहने का बेसिक खर्चा होता है वो भी, उससे भी लोग वहाँ के परेशान हो चुके हैं, एक तरीके से क्राइसिस आ चुकी है वहाँ पे, with inflation hovering around ten percent. Hovering मतलब होता है, अ, भटकना, मतलब जो इन्फ्लेशन रेट है वो जहाँ की महंगाई दर जो है वो दस परसेंट के आसपास भटक रही है, ठीक है। हॉवरिंग मतलब इसी के आसपास ten point nine, eleven, twelve इस तरह आसपास ही भटक रही है। But he does not have any magic bullet to offer. लेकिन दोस्तों बोला जा रहा है कि ऋषि बुन-, ऋषि सुनाक के पास ऐसी कोई, अ, मैजिक बुलेट तो है नहीं, मतलब ऐसी कोई जादू की गोली तो है नहीं जिसको वो खिला देंगे और यूके की कंडीशन जो है बिल्कुल फिर से पहले जैसी हो जाएगी, फिर से यूके जो है फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी बन जाएगी, ठीक है। ऐसी कोई इस समय उनके पास जादू की बुलेट है नहीं। He does not have any magic bullet, ठीक है। As a budget deficit remains high. अब दोस्तों क्योंकि बजट में डेफिसिट जो है बहुत ज़्यादा हाई है, घाटा जो है बहुत ज़्यादा चल रहा है, पैंतालीस बिलियन डॉलर का घाटा चल रहा है और प्लस इकोनॉमिक रिसेशन देखने को मिल रहा है, मार्केट जो है वो एजी है, मार्केट जो है जस्ट छोर पे खड़े हुए हैं, मतलब जस्ट एकदम एज पे खड़े हुए हैं, या तो इस पार गिरेंगे या तो इस पार उठेंगे, ठीक है। He is likely to announce cost cutting measure. अब दोस्तों, अ, लग रहा है कि वो कॉस्ट कटिंग मेजर्स को अनाउंस करेंगे। कॉस्ट कटिंग मेजर हम ऐसे मेजर्स को कहते हैं जहाँ पे, अ, खर्चा कम किया जाता है और पैसे को बचा कर प्रॉफिट पे ध्यान दिया जाता है, ठीक है। तो लग रहा है कि दोस्तों वो भी कॉस्ट कटिंग मेजर्स अपनाएंगे। But for Britons who are already grappling with high inflation, लेकिन दोस्तों ब्रिटन्स, ब्रिटन्स हम कहते हैं ब्रिटेन के लोगों को, ब्रिटेन के जो लोगों होते हैं उनको हम लोग ब्रिटन्स कहते हैं। जैसे इंडिया के लोगों को इंडियंस कहते हैं, वही तरह ब्रिटेन के लोगों को ब्रिटन्स कहते हैं। लेकिन दोस्तों जो ब्रिटन्स हैं जो कि ग्रैपल मतलब है फंसे हुए हैं इस हाई इन्फ्लेशन के जाल में, मतलब इस महंगाई के जाल में, that would be bad news. दोस्तों ये जो न्यूज़ आ रही है कि वो कॉस्ट कटिंग मेजर अपनाएंगे वो एक ख़राब न्यूज़ है, ठीक है। And as Russia's Ukraine war is not expected to wind down. अब दोस्तों रशिया और यूक्रेन का जो वॉर चल रहा है, जो रशिया और यू-, का यूक्रेन में जो आक्रमण चल रहा है वो लगता नहीं है दोस्तों बहुत जल्दी ख़त्म होने वाला है। विंड डाउन मतलब ख़त्म होना। The energy crisis and the inflationary pressures will stay. अब दोस्तों जो एनर्जी क्राइसिस बनी हुई है और जो महंगाई की जो प्रेशर एक तरीके से बना हुआ है, जो इन्फ्लेशन रेट बढ़ता चला जा रहा है, वो दोस्तों मेरे ख्याल से अभी रहने वाला है, ठीक है। So Mister Sunak will have to walk a fine line between keeping the markets in good faith. अब दोस्तों keeping the markets in good faith and providing relief to public rattled by high inflation. अब दोस्तों keeping the market in good faith मतलब कि मार्केट में भरोसा बनाए रखना है, ठीक है, and providing relief to public rattled by high inflation. Rattle मतलब होता है कि एक तरीके से दुखी है पब्लिक, जो कि महंगाई है, बहुत ज़्यादा महंगाई की वजह से दुखी हुए हैं, उन एक इसके बीच में और मार्केट्स में गुड फेथ बनाने के बीच में ऋषि सुनाक को एक फाइन लाइन बनानी पड़ेगी, एक प्रत्यक्ष लाइन उनको खींचनी पड़ेगी, दोनों तरीके को बैलेंस वे में लेके चलना पड़ेगा आगे। While also opening larger reforms to bring back growth. और दोस्तों उनके नए नए रिफॉर्म्स भी लाने होंगे इसी के साथ साथ, ताकि ग्रोथ देखने को मिले इकोनॉमी में, ठीक है। अ टॉल आस्क, अब दोस्तों टॉल आस्क मतलब एक बहुत ही ऊँची डिमांड को कहते हैं, मतलब एक ऐसी रिक्वेस्ट की जा रही है जो कि बहुत मुश्किल है अचीव करने के लिए, ठीक है। But Mister Sunak could at least have begun it on a clean slate. अब क्लीन स्लेट हम कहते हैं नए सिरे से, मतलब कि जो उनसे डिमांड की जा रही है, जो उनसे एक्सपेक्टेशंस की जा रही है, वो एक बहुत ही टॉल आस्क, मतलब एक बहुत ही ऊँची एक्सपेक्टेशन की जा रही है, लेकिन दोस्तों उनको सब चीज़ों को एक नए शुरू से दोबारा शुरू करना पड़ेगा, ठीक है। By reappointing Suella Braverman and immigration hardliner. अब दोस्तों सुएला ब्रेवरमैन को रीअपॉइंट करके, दोबारा नियुक्त करके, जो कि इमिग्रेशन हार्डलाइनर थी, हार्डलाइन मतलब हार्डलाइनर मतलब जो कि बहुत कठिन, बहुत ही हार्श हम कहते हैं, हार्श व्यक्ति को इमिग्रेशन हार्डलाइनर थी, and an apologist of the empire who was fired by Miss Truss after weeks into her job. अब दोस्तों जो कि सुएला ब्रेवरमैन को मिस ट्रस ने, मतलब लिज ट्रस जो कि पूर्व प्रधानमंत्री थी, उन्होंने अपने जॉब में आने के कुछ ही हफ्ते बाद उनको बाहर का रास्ता दिखा दिया था। एम्पायर ने क्या किया है, उनको दोबारा अपॉलोजी दे दी है, मतलब दोबारा उनको माफ़ी कर दिया है, माफ़, माफ़ कर दिया है, जो कि एक इमिग्रेशन हार्डलाइनर थी, और उनको वापस से रीअपॉइंट कर लिया गया है मिस्टर सुनाक द्वारा, ठीक है। मिस्टर सुनाक is sending mixed signal. अब दोस्तों ऐसा करके वो एक मिक्स्ड सिग्नल्स लोगों तक पहुंचा रहे हैं, मतलब कि ऐसा एक प्रत्यक्ष सिग्नल नहीं दे रहे बल्कि एक मिक्स्ड सिग्नल दे रहे हैं, ठीक है। If he does not want to repeat the fate of his predecessor, अगर दोस्तों इसमें यह कहा जा रहा है कि अगर सुनाक को ये इंश्योर करना है कि वो अपने पूर्व अधिकारियों की किस्मत को दोबारा न दोहराएँ, is an extremely volatile political and economic climate, he should be bold enough not to repeat their mistakes. तो उनको दोस्तों <clears throat> बोल्ड इनफ होना पड़ेगा, मतलब इतना साहसी तो होना ही पड़ेगा ताकि वो इन मिस्टेक्स को दोबारा ना दोहराएँ और उनकी किस्मत पुराने प्रेडिसेसर जैसी ना हो, मतलब बोरिस जॉनसन जैसी और लिज ट्रस जैसी ना हो। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको आज के editorial की एनालिसिस समझ आई होगी। कैसा लगा आपको एनालिसिस प्लीज़ कमेंट सेक्शन में टाइप करिएगा। दोस्तों प्लीज़ Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए क्योंकि वहाँ मैं डेली pdf सेंड करता हूँ। Thank you.